हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल biovedics में। और आज हम लाए हैं आपके लिए एक और बेहद ज़रूरी वीडियो जिसमें हम आपको बताएंगे डायबिटीज़ में आम खाने के फ़ायदे और नुकसान के बारे में। जी हाँ, क्या डायबिटीज़ के मरीज़ आम खा सकते हैं या नहीं, इसके बारे में आपको डिटेल में जानकारी देंगे और ये भी बताएंगे कि डायबिटीज़ के मरीज़ अगर आम खाना चाहते हैं तो वो कैसे आम खाएं और कितनी मात्रा में आम खाएं। तो आज दी जाने वाली जानकारी अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ हमें लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो आइए शुरू करते हैं वीडियो। और मैं आपको बताऊं कि गर्मियों के मौसम में आने वाला फल आम सेहत के लिए बेहद फ़ायदेमंद और सबसे स्वादिष्ट फलों में गिना जाता है। लेकिन क्या डायबिटीज़ के मरीज़ भी आम का सेवन कर सकते हैं या नहीं, इसके बारे में हमेशा कन्फ्यूज़न बना ही रहता है। कुछ एक्सपर्ट्स का मानना है कि डायबिटीज़ में आम खाया जा सकता है, जबकि कुछ एक्सपर्ट्स मानते हैं कि डायबिटीज़ में आम खाने से ब्लड शुगर लेवल बढ़ता है और डायबिटीज़ में आम नहीं खाना चाहिए। तो आज हम इसी कन्फ्यूज़न के बारे में डिटेल में आपको जानकारी देंगे और बताएंगे कि वास्तविक स्थिति क्या है। तो सबसे पहले तो आप समझिए कि फलों का राजा कहा जाने वाला आम स्वाद में खट्टा और मीठा होता है और इसके साथ ही इसका ग्लाइसेमिक इंडेक्स भी लो कैटेगरी का है। आम में नेचुरल मिठास होती है और इसके साथ ही साथ इसमें vitamin C, vitamin A, vitamin E, fibre, folate और कॉपर प्रचुर मात्रा में है। यानी स्वास्थ्य की दृष्टि से तो आम बेहद फायदेमंद है। लेकिन बात करें डायबिटीज़ के मरीजों की, तो मैं आपको बताऊं कि कुछ एक्सपर्ट्स मानते हैं कि डायबिटीज़ में आम खाया जा सकता है, इससे ब्लड शुगर लेवल कम प्रभावित होता है। लेकिन जब आप आम खाएं तो कुछ खास बातों का ध्यान रखें, हम उसके बारे में ही आपको बताने जा रहे हैं। आप समझिए कि आम में 90% कैलोरीज होती हैं जो डायबिटीज़ में ब्लड शुगर लेवल को बढ़ा सकती हैं, या कहिए कि बढ़ाती ही हैं। लेकिन फाइबर और एंटीऑक्सीडेंट से युक्त होने के कारण ब्लड शुगर के असर को कम करने में भी सहायक है आम। तो आपको ये ध्यान रखना चाहिए। लेकिन एक बात और है जो आपको समझनी चाहिए कि डायबिटीज़ के मरीजों के लिए आम में जो सबसे ख़राब बात है वो है इसका कार्बोहाइड्रेट। जी हाँ, पके हुए आम में लगभग 20% कार्बोहाइड्रेट होता है जो आम के ग्लाइसेमिक लोड को बढ़ाता है और यही बात डायबिटीज़ के मरीजों के लिए सही नहीं है। इसलिए डायबिटीज़ में अगर आप आम खाना चाहते हैं तो कुछ खास बातों का ध्यान रखें। इन खास बातों का ध्यान अगर नहीं रखेंगे तो निश्चित रूप से आपका ब्लड शुगर लेवल बढ़ेगा और आपको नुकसान होगा। तो आप समझिए कि अगर आप डायबिटीज़ में आम खाते हैं तो सबसे पहले इस बात का ध्यान रखें कि आम सीमित मात्रा में खाएं, यानी एक बार में एक स्लाइस से ज़्यादा आम ना खाएं। जो आम की कटी हुई स्लाइस होती है, आधे से कम हिस्सा उतना ही खाएं, उससे ज़्यादा नहीं। और दूसरी बात कि जब भी आम खाएं तो आम ज़्यादा पका हुआ नहीं होना चाहिए, यानी उसका टेस्ट मीठा होने की बजाय खट्टा मीठा होना चाहिए। इससे उसका ग्लाइसेमिक इंडेक्स कम होगा और ग्लाइसेमिक लोड भी कम होगा।
फिर एक और बात आपको ध्यान रखनी चाहिए कि अगर आप कोशिश करें तो पके हुए आम की बजाय कच्चा आम खाएंगे तो आपको ज़्यादा फ़ायदा होगा और डायबिटीज़ में नुकसान कम होगा। तो अगर आप डायबिटीज़ में आम खाना चाहते हैं तो इन सभी बातों को ध्यान में रखते हुए आम खाइए, थोड़ा खाइए, स्वस्थ रहिए, वरना नुकसान हो सकता है। तो आज के लिए इतना ही और वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। और आज दी गई जानकारी अगर आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ हमें लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमें सब्सक्राइब भी करें। Thank you very much.